ये एक सवाल है, अब मैं पढ़ने की कोशिश करता हूँ, एक मिनट। एक बाजी है, उनकी बा हाँ चलिए स्क्रीन पे आ गया, ठीक है। मेरी एक बाजी है, उनकी लाइफ में बहुत आजमाइश है। मैं मामूली काम में भी इतने मसाइल पेश, इतने मशाकिल, मुश्किलें पेश आती हैं। वैसे हो तो वो बहुत सब्र करने वाली हैं, लेकिन कभी-कभी उन्हें ऐसा फील होता है, होने लगता है कि वो मनहूस हैं। हम्म। तो देखिए, एक बहन है जिनके बारे में सवाल है, शायद एक कॉल भी वेटिंग में है ना, तो कॉल को सिर्फ रिक्वेस्ट है आप म्यूट रखिए अभी के लिए, दो मिनट आप होल्ड पे ही रहिए। हाँ, तो ये ये सवाल हम पहले ले लेते हैं। एक बहन है जिनकी ज़िंदगी में बहुत आजमाइशें हैं, मुश्किलें हैं, तो उन्हें ऐसा लगने लगा है कि मनहूस हैं वो, उन्हें लगने लगा है।
इंशाअल्लाह।
तो इस सवाल का सबसे पहले कि कोई चीज़ मनहूस नाम की चीज़ है ही नहीं, इस हाँ है ही नहीं। हमारा ईमान इस्लाम पर है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई की, गैब की खबरें बताई। अगर मनहूस नाम की कोई चीज़ होती तो ज़रूर हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता देते। बल्कि उन्होंने ये बताया, सही बुखारी की हदीस है जो मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, कि अल्लाह जिसके लिए खैर का इरादा करे, युसिब मिन्हु, अल्लाह उन्हें आजमाइश देता है। तो ये बहन पे अगर आजमाइशें आ रही है, मतलब अल्लाह ने खैर का इरादा रखा है उनके लिए, अल्लाह उनके लिए अच्छा चाहते हैं अल्लाह ताला। हाँ, तो हम तो उल्टा ऑपोजिट कहेंगे, अल्लाह अच्छा चाह रहे हैं। और दुनिया इम्तिहान की जगह है, थोड़ी सी है, आखिरत बहुत बड़ी है। अगर मान लो दुनिया में कोई आजमाइश से गुजरा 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 और आखिरत में बहुत बड़ा इनाम मिला, तो क्या हम उन्हें मनहूस कहेंगे तब? या ये कहेंगे ओ कितना बुरा हुआ इनके साथ कि इन्हें इतना बड़ा महल मिल गया, इतने बड़ा ऐश आराम की जगह मिल गई। इन्ना इज़म अल जज़ाई मा इज़म अल बलाई, बड़ी जजा बड़ा इनाम बड़ी आजमाइश के बाद है। तो अगर ये बहन का मामला ऐसा है कि उन्हें आ, बहुत सारी आजमाइशें उन पर आई हैं, तो बड़ा बदला भी तो होगा इंशाअल्लाह। लेकिन कभी कभार ऐसा भी होता है, प्रॉब्लम होता है जितना उससे बहुत बड़ा लगने लगता है, तो अपने से कम वालों की तरफ देखना चाहिए कि मेरे पास ये प्रॉब्लम है, अरे उसका क्या मामला है, उसके पास तो ये प्रॉब्लम है। हाँ, अपने से कम वालों की तरफ देखते हैं तो अल्लाह की नेमतों का आदमी और शुक्र करेगा, अल्लाह की नेमतों का और शुक्र करेगा। चलिए, ये हमारी बहन के लिए अल्लाह ताला उनके लिए आसानी करे, उनकी मुश्किलों को दूर कर दे। आसानी मांगो, परेशानी मांगते नहीं है। आ गई तो सब्र करते हैं, परेशानी आ गई तो अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह परेशानी को दूर कर दे, लेकिन सब्र भी साथ में करते हैं और अल्लाह ताला का और शुक्र करते हैं। शुक्र करो, अल्लाह और देगा नेमतें। हाँ, तो ये बात का खास ख्याल रखें। अल्लाह से दुआ, अल्लाह हमारी बहन की मुश्किलों को दूर करे, उनके लिए परेशानियों दूर करे, उनके लिए दुनिया में भी आसानी करे और अल्लाह ताला आखिरत में भी आसानी करे।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।